दोस्तों नमस्कार इंडियन विलेज विलोग में आपका स्वागत है आज हम आए हैं आपके सामने जै बाबा भगवान दास जीगे मंदिर में आए हैं और इसकी मनों कामना पूरी करनी होगी आपको और हमको भी करनी हैगी इसका एक यह है बीडी गुटका तमाखू हुक्का पानी सब blur गुटक बंद रहेगी कि समें कोई खाने का उप्योग में नहीं ले चुरिय तक भी बंद है इसमें खाने के लिए और इसमी आने के लिए इसमें दर्शन करने के लिए और आने के बावल शेतर में टीकला गाउं में रिवाडी इनकी डिश्टिक है जो भी मिलना चाहे या पर मंदिर में आना चाहे तो आ सकते हैं पूरी डिटेल हम डिस्क्रेप्शन में दे देंगे आपको एक-एक एडरस है और आगे चलते हैं बगवान दाज जी के मंदिर में क्या-क्या हर्याना में है गाउं दिखाते हैं सब आपको चलो दोस्तों आउटी पिरानपुरा रोड से हम चलते हैं और दिखाते हैं टीकला गाउं का मंदिर मंदिर में देखो दोस्तों आपके सामने में दिखा रहा हूं यह बाबा भगवान दाज जी का मंदिर है गाउं है टीकला ह परियाना के अंदर बावल छेतर में और रिवारी डिस्टिक लगती है आपके सामने और अंदर चलते हैं हम इसमें क्या फैमस्चीज है यह देखो बोर्ड पे लिख राका है जै बाबा भगवान दास जी किर्पया चपल जुते बाहर गेट पे ही निकाल दें और आगे दिख बावन दास जी का मंदिर दिखाएंगे आगे जो उनकी मूर्ती लग रही है वह वाली कि अधाये सीन है यहां पर विश्राम गिरह है आपका विश्राम कर सकते हैं बैठ सकते हैं आगे चलो मंदिर पे चलते हैं आगे चलो दोस्तों आगे चलते हैं इस पे हुका पानी गुटका दारू चुरी सभी बंद है जो किर्प्या यहां पर आए तो ये सेवन ना करें और आगे अपने जिन्दकी किसलिए छोड़ दें सभी चीज खाने के लिए इस पे जो मनो कामना करोगे आपकी जो पूरी होगी य पूका पानी गुटका सभी चीज छोड़नी पड़ेगी और देखने लायक चीज है ये आपको दिखाते हैं मोर आगे ये देख लीजी आप सिरी भगवान दास जी का मंदीर है किर्प्या ज़रूर आये और ज़रूर देखें ज़रूर दर्शन करें ये दिखाते हैं आपक देख लीजिए आप भगवान दास जी का मंदिर है बहुत ही प्रसीद है एक जै जरूर बोल दे जै हो भगवान दास की जै चलो और दिखाते हैं आपको बहुत श्यानदार है इस पे जो मनो कामना आप लेके आते हो वो आपकी मनो कामना पूरी होती है और इस मंदिर पर आपकी बहुत जरूरी है पूरी होने के लिए गुटका, भीडी, सिगरट, चुर्री सभी चीज आपको छोड़नी पड़ेगी और इस पे आपकी मानत्या बहुत जरूरी है यह महराज का धोना था यहापर और दिखाते हैं आपको दूसरे पर चलते हैं भगवान दाज जी के मंदिर पर यह दूसरे मंदिर पर आ चुके हैं यहीं पर है यह देख लीजी आप चलो दोस्तों और दिखाते हैं आपको आगे इसका पूरा सीन दिखाते हैं यहापर बीडी गुटका खाने से आखों में खुजली गर में कलेश होना सुरू हो जाता है यह देख लीजी आप यहापर सुबह सुबह चुगा भी बहुत जरूरी है घर में कलेश उलेश कुछ नहीं होता है यह बाबा का मंदिर देख लीजी आप देखने लाएक चीज़ है यहापर जरूर आए बावल छेतर रेवारी डिस्टिक में है आपका यह टीकला गाउं के अंदर बहुत ही प्रिसिद चीज़ है देखने की हम दिखा रहे हैं आपको बहुत महिनत कर रहे हैं चलो तीसरा मंदिर और दिखाते हैं हम आपको और यहापर बंडियारा भी चलते रहते हैं यह देख लीजी आप ठीक है दोस्तों किसी की भी इक्छा हो यहाँ पर आने के लिए यह देख लीजी यह पूरा मंदिर इनका तो जरूर आए बावल छेतर टेकला मोड पे पावटी प्रान पुरा से पहले पढ़ता है यह आपके सामने बावल से निकलते ही बावल से लगबग 10 किलो मेटर आगे है यह अंदिर और इनकी वो दिखाते हैं यह देखो सिविंग पुल भी मना राग का है महराज के यहाँ पर देख लीजी आप भी चलो दोस्तों और दिखाते हैं आपको बहुत इस्यांदार चीज है देखने के लिए और यहाँ पर पार्किंग की भी बहुत बड़िया सुविद्या है यहाँ पर विश्राम कर सकते हैं और यहाँ पर बंधयारा चले रहते हैं कि यहाँ दीख़ा होगा आपको विसराम्क रह है वहाँ पर बंधयारा के लिए आप बंधयारा जिसकी एक्छा हो जिसके मनों कामना पूरी हो जाए तो यहाँ से बंधयारा start होता है आपका ठीक है दोस्तों और दिखाते हैं कुछ आपको ये देखो मंदिर बहुत ही श्यांदार मंदिर है यहाँ पर जिसकी भी मनो कामना पूरी करने घर से जो सोच के चलता है वो मनो कामना पूरी होती है और इसकी एक ही मानतिया है पूरे गाउं में भी एक ही मानतिया है जबी मनो कामना पूरी होती है आपकी पूरे गाउं का एक ही एका बना हुआ है इसमें जो भी ये सेवन करता है उसके आखों में खुजली या घर में कलेश होना सुरू हो जाता है यहाँ पर फिर छमा मांगने आते हैं भगवान दास जी से छमा मांगने आते हैं तो उसको थो यह देखने लाइक चीज है देख लिए आप भी भूत परेट आपके घर में भूत परेट कुछ भी आए तो यहां पर एक बर आके बाबा से अर्दान करें यह देखो भगवान की दान पात्र पेटी है इस पर पूरा एड्रस लिख राका है आपका आप जरूर देख ले और दिखाते हैं आपको चलो आगे की तरफ चलते हैं एक यह देखो chips भी लगा रखी है एक ठेट से और ठेट मंदिर तक इस लगा रखी है सारी सुविध थ्या हो रही है टाइल से और दिखाते हैं आपको आगे है ठीक है दोस्तों आगे और चलते हैं जिसकी मनो कामना पूरी होने पर यहां पर भंड्यारा करने के लिए इक्चु हो वो यहां पर कर सकते हो आके यहां पर फुल सुविद्या रखी हुई है भंड्यारा चलते रहते हैं यहां पर सभी की मनो कामना पूरी होती है सचे दिल से आते हैं उनकी सभी मनो कामना पूरी होती है यह देख लीजिए दोस्तों यहां पर बंडियार चलते रहते हैं दोनों उसमें और दिखाते हैं आपको आगे यहां पर इन्वेटर बैटरी जन्रेटर की सारी सुईद्धा कर दी गई है और जो भी लोग आप आने चाहते हो बगवान दाज जी के मंदिर के दर्शन करने के लिए आप जरूर आईए इसमें घर की मनुकामना पूरी करवाने के लिए ग्याहि एज है चलो दोस्तो अमा बैटी हुई बढ़ं में इन से बात करते हैं और पूछते हैं इनके बारों में क्या-क्या उप मतर अब इन यहीं कि खास बात क्या है यहां पर पूरी गांव हैं के रहने वाले हु इसमें क्या इसमें खास बात है अप उज़्यकू को जो खाबिल है जो भार का है या गाव का भी कोई खाले तोड़ देता है बहुत जरूरी है और इनका यह यहां पर एक ही मंदिर है मंदरियो एक साही बन्ट में घुता गवा कि पितने भाई थे नोवा दिटने भाई दो वाई कि दो वाई थे दूसरा कहा है इनका है जात वैरोड पर यह दूसरा भाई चलो वीडियो भी दिखाएंगे हम आगे भी जाट वैरोड वाले भी दूसरा भाई इनकी बहुत दास जो दूसरे भाई थे उनकी भी हम दिखाएंगे आपको और अम्मा इनकी जैसे खास कोई बात हो ऐसे जिसके बात है इसी सब्सक्राइब कर सकत मनाई सार चीज की सकत मनाई है जारू बीड़ी गुटका चिगरेटे कुटका पानी कोई भी पीता है जो कर भी लेता है उनको सकत बने भीता है जो कि दोस्तों चलते हैं आगे आपको और दिखाते है मैंगेट और दिखाते हैं आपको मैंगेट पे इस्पेशल ये उकापानी गुटका की इस्पेशल मानतया के लिए यहां पर लिखदा की है आपको शरू में बढ़ते हुए ही तुको आप देशक लेक सक करते हैं देख लीजिए जै भगवान दास जी किरपय चपल वजुत्ता गेट से बाहर निकाल दीजिए निविदन है कि सिरिफ बाबा भगवान दास सेवा समीति से आप इस चैनल पर पहली बर आयो तो इस चैनल को आप सस्क्राइब कर दें और इस वीडियो को जादा जादा सेर कर दें और इस वीडियो को लाइक बहुत जरूरी है करना धन्यवाद दोस्तों धन्यवाद ये वीडियो आपको जरूर करना